मैं Prajapati S M V knowledge point के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। और फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे विभव प्रवणता और विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं विभव प्रवणता। तो यहाँ पर विभव प्रवणता क्या होता है देखेंगे। विभव प्रवणता means potential gradient, potential potential gradient क्या होता है। तो यहाँ पर मान लिया कि एक प्लस क्यू चार्ज है और इससे, और यह बिंदु ए पर है, इससे यक्स दूरी पर कोई एक दूसरा बिंदु बी है और इस बिंदु ए से यक्स प्लस डेल्टा यक्स दूरी पर, यानी यहां से यक्स प्लस डेल्टा यक्स दूरी पर कोई एक बिंदु सी है। तो इस तरह से बी और सी के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, डेल्टा यक्स हो जाएगी। और बिंदु सी पर एक Q naught plus Q naught एक चार्ज है, एक आवेश है। तो यहां पर देखेंगे इस प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु बी पर जो वैद्युत विभव है वह भी है, और प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर जो वैद्युत विभव है वह भी माइनस डेल्टा भी है। दूरी बढ़ रहा है तो वैद्युत विभव का मान भी क्या होगा, घटेगा। तो इस प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर जो वैद्युत विभव है इस भी से कम है, यानी भी माइनस डेल्टा भी है। और बिंदु सी की बिंदु ए से जो दूरी है वह यक्स प्लस डेल्टा यक्स है। तो विभव प्रवणता देखेंगे, विभव प्रवणता क्या होता है। तो विभव प्रवणता means potential gradient equal to विभवांतर, दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर बटे बिंदुओं के बीच की दूरी, बिंदुओं के बीच की दूरी। तो यहां पर देखेंगे बिंदु बी और सी के बीच जो विभवांतर है वह है माइनस डेल्टा भी का, माइनस डेल्टा भी का, और इनके बीच की जो दूरी है वह कितनी है, डेल्टा यक्स।
तो इस तरह से विभव प्रवणता हो जाएगा minus delta V by delta X. अब यहाँ पर माइनस चिन्ह को देखते हैं कि माइनस चिन्ह क्या बात बताता है। माइनस चिन्ह बताता है कि दूरी बढ़ने के साथ साथ, दूरी बढ़ने के साथ साथ वैद्युत विभव का मान घटता है। जैसे देखेंगे बिंदु बी पर वैद्युत विभव भी है, बिंदु सी पर वैद्युत विभव भी माइनस डेल्टा भी है। इसी तरह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू घटती चली जाती है। तो यहाँ पर जो Potential Gradient है वह minus delta V by delta X है। अब यहाँ पर बात आती है इसका डायमेंशन यानी विभव प्रवणता का विमा। तो यहाँ पर देखेंगे विमा क्या होगा इसका, देखेंगे V का विमा, तो V, V बराबर होता है W by Q, V बराबर होता है W by Q। तो यहाँ पर देखेंगे इसका जब बीमा निकालेंगे तो W, W का मतलब कार्य का बीमा, तो कार्य का बीमा हो जाए देखेंगे M L square T power minus two, और देखेंगे Q बराबर होता है I into T, यहाँ पर हो जाएगा I into T का मतलब हो जाएगा I का मतलब करंट, Q बराबर होता है I into T, तो करंट और यहाँ पर टाइम, और यहाँ पर डेल्टा एक्स मीन्स दूरी, दूरी का होता है बीमा एल। अब इसको ऊपर ले चलेंगे तो जब ऊपर ले चलेंगे तो देखेंगे इस तरह से इसका बीमी सूत्र हो जाएगा यम, और देखेंगे यल, ये ऊपर जाएगा तो एक कट जाएगा तो यल होगा, और टी पावर माइनस थ्री हो जाएगा और ए पावर माइनस वन। तो यह विभव प्रवणता का विमेय सूत्र हो जाएगा M L T power minus three A power minus one. अब हम आते हैं विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में क्या रिलेशन होता है, यानी relation between potential gradient and electric field. तो यहां पर देखेंगे ये जो प्लस क्यू आवेश है यह क्या करेगा, एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, और इसके कारण जो वैद्युत क्षेत्र है वह प्लस क्यू आवेश से दूर की ओर, मतलब इसका जो डायरेक्शन होगा वह ए से बी की ओर होगा। तो यहाँ पर देखेंगे ई जो है वैद्युत क्षेत्र है इस प्लस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न हुआ है। अब हम करेंगे क्या, इस क्यू नॉट आवेश को वैद्युत क्षेत्र के अंदर यानी इस वैद्युत क्षेत्र ई के अंदर बिंदु सी से बी तक लाएंगे तो कितना कार्य किया जाएगा। तो यहाँ पर जरा देखेंगे कितना बल लगेगा। इस प्लस क्यू नॉट को जब हम लोग वैद्युत क्षेत्र ई के अंदर लाएंगे तो इस पर एक बल लगेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस क्यू आवेश को वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र ई में प्लस क्यू आवेश को वैद्युत क्षेत्र ई में डेल्टा एक्स दूरी लाने पर लगने वाला बल, तो यहाँ पर बल लगेगा एफ बराबर क्यू ई होता है तो क्यू नॉट ई, एफ बराबर क्यू नॉट ई हो जाएगा। तो जब बल लगेगा तो यहाँ से जब ला रहे हैं डेल्टा एक्स दूरी तो कार्य भी किया जाएगा, कार्य भी होगा। तो यहाँ पर देखेंगे अतः डेल्टा एक्स दूरी तक विस्थापित करने में क्यू नॉट को हम लोग डेल्टा एक्स दूरी तक विस्थापित कर रहे हैं, तो डेल, डेल्टा एक्स दूरी तक विस्थापित करने में किया गया कार्य, डेल्टा एक्स दूरी तक इस क्यू नॉट को पॉइंट सी से बी तक ला रहे हैं, डेल्टा एक्स दूरी विस्थापित कर रहे हैं, तो किया गया कार्य कितना होगा, तो यहाँ पर देखेंगे डी डब्ल्यू या डेल्टा डब्ल्यू भी इसको लिख सकते हैं। तो delta W equal to F into minus D X या डेल्टा एक्स भी लिख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि दूरी में अंतर डेल्टा एक्स का लिया है तो इसलिए यहाँ पर डेल्टा एक्स लिख देंगे। अब एफ की वैल्यू इक्वेशन वन इसको बना लेते हैं, इक्वेशन वन से यहाँ पर रख देते हैं। तो delta W equal to F की वैल्यू जब रखेंगे तो क्यू नॉट ई और इंटू डेल्टा एक्स। आप देखेंगे डेल्टा डब्ल्यू में क्यू नॉट से क्या कर दें, भाग कर दें, तो इस तरह से हो जाएगा delta W by Q naught. यहाँ से क्या कर देंगे, अच्छा यहाँ पर देखिए ये माइनस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, क्यू नॉट से यहाँ पर डिवाइड कर दिया तो यहाँ पर बचेगा माइनस ई डेल्टा एक्स। अब देखेंगे V बराबर W बाई क्यू होता है, यहाँ पर क्या होता है, एक फार्मूला होता है since V equal to W by Q होता है, तो यहाँ पर देखेंगे डेल्टा जब W है तो यहाँ पर हो जाएगा डेल्टा V, तो डेल्टा V इक्वल टू हो जाएगा delta W by Q naught, means इसकी जगह डेल्टा V लिख सकते हैं। तो देयरफॉर यहाँ पर देखिए हो जाएगा, क्या लिख देंगे यहाँ पर, डेल्टा भी, इसकी जगह delta V equal to minus E into delta x. अब डेल्टा एक्स को इधर ले लेते हैं, माइनस डेल्टा एक्स को इधर ले लें तो देखिए इस तरह से हो जाएगा minus delta V by delta x equal to E, means E equal to हो जाएगा minus delta V by delta x. यानी जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई है वह Potential Gradient यानी विभव प्रवणता के बराबर है। तो यहां पर लिख सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता Potential Gradient के बराबर होती है। तो यहां पर देखेंगे E equal to minus delta V by delta x, ये फार्मूला आ गया, ये रिलेशन आ गया electric field and potential gradient में। अब यहां पर एक आपको रिमार्क, अ, ध्यान में रखना है, रिमार्क फर्स्ट, जैसे कह रहे हैं कि यहां पर मान लिया कि यह एक प्लेट है और यह प्लेट प्लस क्यू चार्ज से आवेशित है और यहां पर यह माइनस क्यू चार्ज से आवेशित है, तो इसके बीच देखेंगे पोटेंशियल मान लिया यहाँ पर वी वन है और यहाँ पर पोटेंशियल वी टू है, और इन दोनों प्लेटों के बीच की जो दूरी है वह मान लिया कितनी है, डी है। तो यहाँ पर जो वैद्युत क्षेत्र होगा देखेंगे E इक्वल टू हो जाएगा V one minus V two upon इनके बीच की दूरी डी, और इसका जो डायरेक्शन होता है वह प्लस प्लेट से माइनस प्लेट की ओर होगा। तो यहाँ पर ये फार्मूला आ जाता है E equal to V one minus V two upon D. कब? जबकि एक प्लेट धन आवेश से आवेशित हो, दूसरा प्लेट ऋण आवेश से आवेशित हो, तो यहाँ पर जो वैद्युत क्षेत्र का जो डायरेक्शन होगा, जो ई का डायरेक्शन होगा, तो ई का डायरेक्शन देखेंगे प्लस से माइनस की ओर होता है।